कोरोना संक्रमन के खिलाफ देश भर में जारी जंग में कई करमवीर भी अपना सायोग दे रहे हैं इन टेलर्स का कहना है कि जब तक कोरोना से जंग जीत नहीं जाते तब तक उनका कामजारी रहेगा वही कई महले में भी लोग पुलिस प्रशासन में आम लोगों को निशुल्ग मास्क वित्रिद करते नजर आए कोरोना संक्रमन महमारी को निपटने के लिए जहां देश भर में कई तरह से लोग आर्थिक शयो करते नजर आ रहे हैं वही कई करमवीर अपने हुनर के मादम से सयो करते नजर आ रहे हैं वर्तमा अस्ति दिन जहां कोरोना संक्रमन्ट से बचाओ के लिए मास्क पहने के हिदाय दी गई है वहीं मास्क की कमे की सलते लोगों को मास्क उपलब्द नहीं हो रहे हैं ऐसे में बाडमेर के लोग शेयों से लाई कर मास्क बनाने सुरू किये हैं यह मास्क विभिन सरकारी वभागों जरुतमंद लोगों में बाटे जा रहे हैं बाडमेर के पारस गोयल ने अपने करमचारियों ने मास्क बनाने का काम 21 मार्च को सुरू किया और परती दिन करीब 500 से 700 मास्क बना कर यह बाडमेर के पुलिस करमचारियों यह विभिन वभागों के साथ बिना मास्क कब घूम रहे आमजन को निशुलक बाट रहे हैं पारस गोईल के अनुसार मास्क की कमी की चलते उन्होंने अपने करमचायों के साथ परती दिन मिलकर मास्क बनाने का काम शुरू किया है और अब परती दिन मास्क बना कर उनके द्वारा निशुलक बाटे जा रहे हैं गोईल तो जिसी की परश्वासन में मेडिकल में या कोई जरूदबंस जिसी को जरूद हो तो तुरहं बुझे बना और फ्रीमेट सेवा का मुक्त दै रहे हैं ये लगातार हम 22 से का जाए काम अब तक कितने मास्क बना चुके हो और कितने दिन और बनाने का हैं अभी जितने दिन ये चलेगा महुल जब जरूत होगी लोगों तो उस दिन बना कर देगे इसी कड़ी में सहर के भामाशा दौरा मास्क वित्रन का दौर शहर भर में जारी है भामाशा अपने इस तरफ पर मास्क खईद कर पुरिश कर्मियों विभीन विबागों करम चारियों और बिना मास्क लगाए लोगों को मास्क बारते नजर आ रहे हैं और कोरोना संकरमन से बचाओ को लेकर काफी सर्त रग नजर आ रहे हैं